खैरलांजी चिकला पानबे 11 केवी करेंट की चपेट में आया विधुद कर्मी जानकारी के अनुसार ठेकेदार द्वारा विधुद के मेंटेनेस के लिए रखे गए विधुद कर्मी आज दो फ़ोर सारे बारा बजे डियो बदलते समय विधुद की चपेट में आ गया प्रात्य जानकारी के अनुसार चिकला निवासी अंकेश पिता हरुपलाल साहू उम्र 27 वार्स आज सुकडी घाट फिटर के साले बालनी का डियो बनाते समय विधुद की चपेट में आ गया जिससे ग्यारा केवी की हाइटेंसन तारो में 10 मिनाट तक लटका रहा ग्रामिल्णों के सोर सराबेवा लाइनमेन को फोन पर सूचना देने पर बिजली काटी गई जिसमें तारो पर लटक रहा युवक सड़क पर जागीरा जिसे उसके हाथ बुरी तरह से जुलस गए जिसको ग्रामिल्णों द्वारा ततकाल बालाघाट के एक नीजी अस्पताल में युवक का इलाज जारी है नहीं रहती कोई सेफटी कीट विभाग नहीं देता ध्यान जानकारी के अनुसार विद्विधुत कर्मी के पास कोई सेफटी कीट नहीं रहती इस घंणा का आखिर जिम्मेदार कौन है किसके कहने पर अंकेश दियों को जोलने घंबे पर चड़ा था यहां जांच का विशय है सुप्रीम पाउर नियूज के लिए खैरलाजी चिकलाबान से संदीव वाग मारे किरीबो